फ्रेंड्स, बालों को सिल्की, स्मूथ और शाइनी बनाने के लिए मैं एक ऐसा घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ जिससे आपके बाल काफ़ी सिल्की, स्मूथ और शाइनी हो जाएंगे। इसके अलावा आपके बालों को स्ट्रेट भी करेगा और आपके बालों को लंबा, घना, मजबूत भी बनाएगा। बहुत ही असरदार ये उपाय है, इसको आप ज़रूर करके देखें, आपके बालों की खूबसूरती बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी।
तो फ्रेंड्स, इसको तैयार करने के लिए सबसे पहले जो आपको चीज़ चाहिए होगा वो है मेथी का पाउडर या मेथी का पेस्ट। या मैं मेथी का पाउडर इस्तेमाल कर रही हूँ। मेथी को आप बारीक पीस लें और इसे स्टोर करके रख लें और अपनी आवश्यकता के अनुसार इसका इस्तेमाल करें। मेथी का पेस्ट तैयार करने के लिए मेथी को रात भर के लिए भिगो के रख दें पानी में और सुबह उसे पीस करके आप पेस्ट तैयार कर लें। अपनी आवश्यकता के अनुसार आपको मेथी का पेस्ट या मेथी का पाउडर लेना है। मेथी हमारे बालों को तेज़ी से लंबा, घना, मजबूत बनाता है, साथ ही यह असमय सफ़ेद हो रहे बालों को फिर से काला करता है। बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ही अच्छा है। इसके बाद आपको इसमें मिक्स कर लेना है, आपको लेना है भृंगराज। भृंगराज के इस्तेमाल से आपके बाल जड़ से काले होते हैं, साथ ही यह hairgrowth के लिए भी बहुत अच्छा होता है। भृंगराज के इस्तेमाल से आपके बाल काफ़ी मजबूत होंगे। अगर आपके बाल बहुत अधिक मात्रा में टूटते झड़ते हैं तो ये हेयर फॉल के लिए भी बहुत ही अच्छा है। इससे आपके बालों का टूटना झड़ना पूरी तरह से बंद हो जाएगा। थोड़ी सी मात्रा में इसमें मिक्स करेंगे आंवला पाउडर। आंवले के इस्तेमाल से आपके बाल काले बने रहते हैं, साथ ही hairgrowth के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है, आपको लेना है नारियल का तेल। नारियल का तेल आपको इसमें इतनी मात्रा मिक्स करनी है जिससे अच्छा सा पेस्ट बन सके। नारियल का तेल भी hairgrowth के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ये आपके बालों को सिल्की स्मूथ भी बनाता है, साथ ही आपके बालों को तेज़ी से लंबा घना बनाता है। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब आपको लेना है एक विटामिन ई का कैप्सूल। विटामिन ई के इस्तेमाल से hairgrowth काफ़ी तेज होते हैं। इससे आपके बालों की ग्रोथ तेज होगी, साथ ही आपके बाल सिल्की स्मूथ और शाइनी बनेंगे। अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। अगर आपको पेस्ट गाढ़ा लगे तो इसमें पानी मिक्स नहीं करना है, इसमें आपको ऑयल ही मिक्स कर लेना है। आप चाहे तो इसमें बादाम का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं या जैतून का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इस पेस्ट को आपको अपने बालों में अच्छी तरह से लगाना है। आधे घंटे के लिए लगा रहने दें, फिर अपने बालों को वॉश कर लें। आप चाहे तो शैम्पू कर सकते हैं। बहुत ही इफेक्टिव है ये hairgrowth के लिए, आपके बालों को तेज़ी से लंबा, घना और मजबूत बनाने के लिए। इसका इस्तेमाल करके देखिए, आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर करें। बेल बटन को क्लिक कर लेना वीडियो को नोटिफिकेशन पाने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।